आपका नाम क्या है भाई? से मेरा नम हमीत महुर्या है ये जो कागजे अपना उठा के दिखाओ इन लोगों को इसमें क्या लिखका है अच्छी तरह पढ़ो इसको इसमें क्या लिखका है आपने बताओ बताओ OBCSC सिछकों को न्यूक्ती दो सर हम दो साल से इको गार्डन में लगातार थे हैं नहीं तुम दो साल से चक्कर काट रहे हो ठीक है खड़े हो खड़े हो मौरिया जी ये आपने पोस्टर पकड़ रखा है ये कागज की कोई ज़रूरत नहीं इसको उठाओ यह आपने कोई जरुवत ने है इसकी देखिए यह आपने पोस्टर पकड़ा हुआ है इस पर यह शब्द OBC और SC लिखा है इसका क्या मतलब है OBC शब्द का मतलब बताओ मुझे जो पिछड़े वर्ग से आते हैं उनी को OBC कहते हैं हम लोग OBC SC जो है पिछड़े समाज से हैं हम लोग का जो है सबसे पहले भाई माइक स्थेवाल करना सीखो इसको यहाँ पकड़ो फिर बोलो अब मुझे बताओ ओबी सी क्या है अब मुझे बताओ ओबी सी क्या है OBC क्या है मुझे बताओ ओबी सी क्या है मुझे बताओ अधर बैकवर्ड कास्ट भाई OBC अबादी हिंदुस्तान में कितनी है यह बताओ सबको मिलाके इसकी अबादी इस बंबर शेर की अबादी पचास परसेंट है बात समझाई इसकी अबादी पचास परसेंट है यह कागत फिर से दिखाओ मुझे नई दूसरा वाला नीला वाला यह पकड़ो इस पे दूसरा शब्द क्या लिखा है यह क्या लिखा है जोर से शेडियूल कास्ट की अबादी कितनी वो भी पंद्रा परसेंट पचास और पंद्रा कितना आट परसेंट आदिवासियों की है पैसेट और आट कितना हुआ तो यह सुनों सुनों इसकी अबादी 73 परसेंट है यह पोस्टर लिए घूम रहा है और यह रो रहा है यह क्यों रो रहा है यह क्यों रो रहा है यह इसलिए रो रहा है क्यूंकि यह पिछड़ी चात का है यह इसलिए रो रहा है क्यूंकि इस देश में इसके लिए कोई भविश्य नहीं है सही बाद बोली मैंने इसका कोई भविश्य नहीं है और हमारा काम 73 परसेंट का काम इसके लिए भविश्य बनाने का है इस देश में दलित पिछड़े आदिवासी 24 घंटा गमाई जाते हैं उन पे थूका जाता है उनको धमकाए जाता है उनके रास्ते बंद किये जाते है ये सच्चा ये देश की मैं आपसे पूछता हूँ 200 सबसे बड़ी कंपनियां हिंदुस्तान में अदानी वाली अंबानी वाली टाटा वाली बिरला वाली सुने होंगे नाम आपने आगे पीछे देखो नाम दिख जाएंगे मुझे बताओ मौरिया जी इन 200 कंपनियों के मालिकों की लिस्ट में मौरिया जाद के कितने लोग हैं बताओ बाई और बहनों मौरिया जाद का कोई नहीं है चलो बताओ भाया यादव कितने कोई नहीं है बताओ पासी कितने कोई नहीं है सर जाटव कितने कोई नहीं है आदिवासी कितने कोई नहीं है सर कुर्मी कितने कोई नहीं है सर लोधी कितने कोई नहीं है भाईयों और बहनों 50% आपकी अबादी है सबसे बड़ी कंपनियों के मालिक में न एक OBC ना दलित ना एक आधिवासी अब मौरिया जी मुझे कहेंगे देखो वहिताई कि मैं मालिक नहीं बनना चाहता मैं तो मैनिजमेंट में जाना चाहता कोई नहीं है कोई नहीं है तो management में कोई नहीं मालिकों में कोई कोई नहीं 73% अबादी का हिंदुस्तान के सबसे बड़ी 200 कंपनियों में कोई नहीं अब भाईया मोरिया जी पताओ private hospital के मालिकों में से मोरिया कितने मुझे किसी का पता नहीं है कोई नहीं मैंने list निका लिये कोई नहीं अब बताओ private university colleges के मालिक में 70% के कितने कोई भी नहीं अच्छा बताओ सुप हाई court में 650 हाई court जाज है उन में से बता दो मौरिया कितने एक भी नहीं है मुझे बताओ मौरिया जी ये मीडिया वाले चकर काट रहे इनके मालिकों में से मौरिया कितने कोई भी नहीं है OBC कितने कोई भी नहीं दलित कितने कोई भी नहीं है पिछडे कितने कोई भी नहीं अब बताओ मीडिया में कोई नहीं सबसे बड़ी कंपनियों में कोई नहीं तो मौरिया जी तेरे आदमी है कहाँ कहीं नहीं है सर तेरे आदमी मजदूरी करने देश में मन रेगा की लिस्ट निकालो OBC दिखेंगे दलित दिखेंगे आदिवासी दिखेंगे कॉंट्राइक लेबर की लिस्ट निकालो OBC दिखेंगे आदिवासी दिखेंगे दलित निकलेंगे अब सुनो अब मैं आपको बताता हूँ तुम लोग तुम लोग ये कागज लिए बैठे हो ना पेपर लीक वाले फेलो तरह आने लो मौरिया मौरिया जी बैठे रहो मौरिया नीचे नहीं बैठना उपर बैठना है अब मौरिया जी अब मैं आपको बताता हूँ ये पेपर लीक में क्या हो रहा है बात समझ नहीं है आप लोगों को समझ नहीं है अब 73% ने 73% कौन है दले तादिवासी पिछडे उसमे 15% आप माइनॉरिटी जोड़ दो ठीक है सिख, मुस्लिम, इसाई ये सब जोड़ दो और 4-5% गरीब जनरल कास के जोड़ दो ठीक है तक्रीबन हिंदूस्तान की 90% अबादी अब ये क्या करते हैं इनको सबसे पहले एक जूट बता जाता है चोटे-चोटे बच्चे पैदा होते हैं इतने बड़े उनको कहा जाता है बेटा तू अगर पढ़ाई करेगा आजा बेटा, तू अगर पढ़ाई करेगा IS में IPS में railway में इधर-उधर नौकरी मिलेगी ठहर जाओ, ठहर जाओ, ठहर जाओ ठहर जाओ, सुनो उसको कहा जाता है इतने बड़े बच्चे को कहा जाता है बेटा तू पढ़ ले तेरे बाप के जेब में से 5-6 लाग रुपए निकाल कर प्राइवेट कॉलेज में डाल दे प्राइवेट उनिवर्सिटी में डाल दे कोचिंग सेंटर में डाल दे और फिर तुझे IAS IPS वो देको बीजेपी वाले जंडा उठाएं हलो हलो पाँच लोग कड़े हुआ आप जंडा लिये वो देको जंडा भी डाउन कर दिया तो तो उनको कहा जाता है बेटा बड़े होके IAS में जाओगे अब पुलीस में जाओगे इधर उदर जाओगे आप पांच लाग दस लाग रुपए डालते हो और फिर क्या होता है आपका पेपर लीक हो जाता है और वो ही दो तीन पांच परसेंट लोगों को सेंट परसेंट मार्च मिल जाते है बिना कोई काम किये आप देखते रह जाते हो बाई और बेनो आप पिछड़े हो आप दलेत हो आदिवासी हो आपका काम सडकों पे लिए ऐसे पोस्टर लिए घूमने का है ये आपका काम है आपका इस देश में और कोई काम नहीं बचा ये आपका भविश्य मैं वारानसी गया वारानसी में देखा मैंने रात को बाजा बजरा है थेड़ जा थेड़ जा बाजा बजरा है वहाँ पे शराब पिए शराब पिए सडक पे लेखते हुए बाजा बजरा है यूपी का भविश्य रात को शराब पिए नाच राए डांस कर राए नशे में दूसरी तरफ राम मंदिर खुलता है राम मंदिर में आपको नरेंद्र मोधी देखेगा आपको अंबानी देखेगा आपको अदा नहीं दिखेगा आपको हिंदुस्तान के सबसे अड़पती दिखेंगे आपको एक पिछड़ा नहीं दिखेगा आपको एक धलित नहीं दिखेगा आपको एक आदिवासी नहीं दिखेगा क्यों नहीं ये वो आपकी जगे नहीं भाई और बेनो आपकी जगे सड़कों पे भीक मागने की है आपका काम हिंदुस्तान में सड़क पे जाकर ऐसे पोस्टर दिखाने का है और उनका काम उनका कुछ नहीं होगा भीया उनका काम पैसा गिनने का है आपके बच्चे जी एस्टी देते हैं आप जी एस्टी देते हो मीडिया के आप नाम क्या आपका हाँ आप शिप्रशाजी है आपके मालिक का क्या नाम है आपके मालिक का क्या नाम है क्या नाम है नाम बताओ नाम बताओ ओई मारो मत यार मारो मत उसको, मारना नहीं है, मारना नहीं है, नाम बताओ उसका, वो OBC है, नहीं, वो दलित है, नहीं, वो आदिवासी है, नहीं, अरब पती है वो, आपने कभी मीट, भैया उसको मारो मत पिचारेगो, भैया आप आजाओ यहां, आजाओ, आजाओ, दरना नहीं है, इसको ब हाओ इदर कि इदर आओ भाई कि इदल आओ इसको आज़िए अप्रिलाक्स करो रिलाक्स करो यहां आजου बस शॉन्टी से बैया शान्ती से आज बैड़ जाओ कोई प्रोब्लम नहीं है इंते जो मालिक है अरब पती हैं ये किसानों की कभी बात बैटो बैटो ये किसानों की कभी बात नहीं करेंगे ये दलेतों की पिछड़ों की कभी बात नहीं करेंगे ये अपने अक्बार में ऐसा कभी नहीं दिखाएंगे ये हिंदुस्तान का भविश्य है ये हैं इसको देखो अच्छी तरे पेपर लीग बेरोजगारी महिंगाई ये आपका भविश्य है और दूसरी तरफ चोपिस घंटा आपका ध्यान इदूर अधर करते रहते हैं इदर देखो उदर देखो बाई और बहनो आपकी 73% अबादी है करांती कारी कदम लेना है आपको मैं बता देता हूँ क्या है जाती जनगरना सबसे पहले आपको पता लगाना है आपकी अबादी कितने उसके बाद इस देश का जो धन है किसके हातों में वो आपको पता लगाना है आपको सुबह उठना है कहना है भारत माता का कितना धन मेरे जेब में आया अदानी उठता है सुभे और कहता है आज मैंने सोचना है मैंने देखना है सोनी किचिडिया का कितना पैसा मेरे जेब में आया यही सवाल आप सबको अपने आप से हर रोज पूछना पड़ेगा जब तक आप ये सवाल नहीं पूछोगे तब तक आप लोग प्रगती नहीं कर सकते हो आपका 24 गंटा बेफ़कूप बनाय जाता है 24 गंटा ये मौरिया जी खड़े है मौरिया जी आपको दरना नहीं है आपको जाती जंगरना के लिए लड़ना है जाती जंगरना से आपके अबादी के बारे में पता लगेगा जाती जंगरना से आपको पता लगेगा कि देश के बड़ी कंपनियों में आपके लोग कितने हैं मीडिया में कितने लोग हैं ये सब पता लगेगा उसके बाद करांतिकारी काम शुरू होगा फिर इस पोस्टर के जरुरत नहीं होगी समझे बात घवरा गए तो ये मैं आपको मेसेज देना चाहता था आप राम मंदर की बात होती है चौपिस गंटा राम मंदर की बात होती है वहाँ पे आपने किसान को देखा आदिवासी राश्टरपती को देखा दलित को देखा अंबानी को देखा अदानी को देखा अमिता बच्चन को देखा शारुक खान को देखा यह हैं दो तीन परसेंट जो देश को चलाते हैं आप लोगों को आप लोगों को जो आपका हक है वो लेना है 73 परसेंट को खड़े होके अपना हक लेना है और हक लेने का पहला कदम जाती जन करना है भूलो मत आप सब का दिल से धन्यवाद निया यात्रा में हमने शब निया इसले चोड़ा है आपके खिलाफ अनियाए हो रहा है आपको हर रोज हर रोज आपकी बेस्ति की जा रही है यह आपके बच्चों का भविश्य नहीं हो सकता यह मैं मानने को त्यार नहीं हूँ धन्यवाद जहिन नियाय का हक मिलने तक